जय हिंद साथियों, welcome to Inspire Science Classes. आज हम लोग इस वीडियो में प्रश्न बैंक 2021-22 विषय गणित कक्षा नौवीं का ब्रिज कोर्स का संपूर्ण हल देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। कक्षा नौवीं विषय गणित में ब्रिज कोर्स से संबंधित प्रश्न क्रमांक एक है हमारे पास, सही उत्तर चुनकर लिखिए। तो इस प्रश्न में पहला है हमारे पास में, यदि एक दर्जन केले का मूल्य साठ रुपये है तो छः केलों का मूल्य क्या होगा। तो देखिए आप जानते हैं एक दर्जन बराबर होता है बारह, ठीक है। एक दर्जन केले में कितने केले आएंगे? बारह केले आएंगे, ठीक। और हमें यहाँ पर पूछा है छः केलों का मूल्य, यानी कि हमें आधा दर्जन का मूल्य बताना है, ठीक है। आधा दर्जन में कितने केले होंगे? छः केले। तो बारह केले जब साठ रुपये में आते हैं तो छः केले कितने में आएंगे? साठ बटे दो में, ठीक। इसको सॉल्व करेंगे तो तीस हमारा आंसर आ जाएगा। तीस रुपये हमारे छः केले जो होंगे वो तीस रुपये में आएंगे। नेक्स्ट प्रश्न है हमारे पास, दी गई आकृति में छायांकित भाग भिन्न रूप में होगा। तो हमें यहाँ पे भिन्न रूप में बताना है कि इस जो आकृति है इसमें छायांकित भाग कितना है, ठीक है। तो आपको यहाँ दिख रहा होगा इस आकृति में चार हिस्से हैं, तो टोटल चार हिस्से हैं, इसलिए हम लोग इसको नीचे लिखते हैं, ठीक। और फिर ऊपर बटे का निशान, और जितनी छायांकित भाग है उतने को हम ऊपर लिख देंगे। तो यहाँ पे एक हिस्सा इसका क्या है, छायांकित भाग है, तो हमें यहाँ पे एक लिख देंगे। तो हमारे पास में आंसर आ जाता है एक बटे चार। नेक्स्ट प्रश्न है हमारे पास, देखिए इसमें हमारे पास में बॉक्स बने हुए हैं। एक पहले बॉक्स में दस है, फिर गुणा, दूसरे बॉक्स में नौ है, फिर बराबर, तीसरे बॉक्स में पंद्रह गुणा, और चौथा बॉक्स खाली है। हमें बताना है कि इस चौथे बॉक्स में कौन सी संख्या आएगी, ठीक है। तो ये कुछ इस तरह से लिखा हुआ है, दस गुणा नौ बराबर पंद्रह गुणा क्वेश्चन मार्क, ठीक। यहाँ प्रश्नवाचक चिन्ह है। तो हमें बताना है कि इस जगह में यानी कि यहाँ पे कौन सी संख्या आएगी, ठीक। तो आप इस संख्या को मान लीजिए x, ठीक है। अब 10 गुणा नौ कितना होता है, नब्बे बराबर पंद्रह गुणा x, ठीक है ना। तो आप यहाँ क्या करेंगे, अब ये गुणा में पंद्रह और x क्या है, गुणे में, बराबर के इस तरफ जब हम इसे लाएंगे तो x की वैल्यू निकाल के हो जाएगी। तो हम जब पंद्रह को बराबर के इस तरफ लाते हैं तो ये जो गुणे में होते हैं ये क्या हो जाते हैं, भाग में चले जाते हैं, ठीक है। तो x बराबर हमारे पास में आ जाएगा नब्बे बटे पंद्रह, ठीक। और अब हम इसको सॉल्व करेंगे, पंद्रह एकम पंद्रह और पंद्रह छिंग नब्बे, तो हमारे पास में आंसर आ जाएगा x की वैल्यू छः, ठीक है। इस वैल्यू को हम इस बॉक्स में रखेंगे तो दोनों की तरफ सेम वैल्यू हो जाएगी। जैसे देखिए दस नौ नब्बे और पंद्रह छः नब्बे, ठीक है। तो अब यहाँ पे बराबर का निशान सही साबित होता है, ठीक है। तो हमारा ऑप्शन अ सही आएगा। और अब यहाँ पे कोई चीज़ बची नहीं है तो अब यहाँ पे क्या काउंट कर लेंगे दशमलव के बाद में कितनी संख्या है, एक संख्या यहाँ, एक संख्या यहाँ, तो दो संख्याएं हैं, हम दो संख्याओं के बाद में इसको दशमलव को लगा देंगे, ये हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो जीरो दशमलव चौबीस हमारे पास में आंसर आ जाएगा। प्रश्न क्रमांक दो में हमारे पास में सही जोड़ी है, तो सही जोड़ी का मिलान करते हैं। चलिए प्रश्न क्रमांक दो का सही जोड़ी का पहला प्रश्न है जीरो दशमलव चार पाँच धन जीरो दशमलव दो पाँच, ठीक है। तो हम इसको जोड़ेंगे, जो आंसर आएगा उसमें हम यहाँ पे मिलान कर देंगे, ठीक है। तो हम इसको कैसे जोड़ते हैं, जब भी हम दशमलव वाली संख्याओं को जोड़ते हैं तो दशमलव के नीचे दशमलव लिखते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे दशमलव के नीचे दशमलव लिखेंगे और चार पाँच और चार पाँच के नीचे दो पाँच, ठीक है। अब हम इसको जोड़ देंगे तो यहाँ पे हमारे पास में आ जाएगा पाँच, दो, पाँच और पाँच दस, दस की शून्य हासिल की एक, ठीक, और चार और एक पाँच और दो सात, ठीक है। और यहाँ दशमलव जैसा का वैसा और ये जीरो, तो जीरो दशमलव सत्तर हमारे पास में आंसर आ जाता है। तो हम यहाँ पहले का आंसर क्या लिखेंगे, चार, यहाँ पे हम नंबर डाल देंगे एक, ठीक, या आप इसे इस तरह से मिला सकते हैं, ठीक है ना। दूसरा देखिए, दूसरे में क्या दिया हुआ है, ऋण तीन सौ छः बटे नौ। तो हमें यहाँ क्या करना है, तीन सौ छः में नौ से भाग देना है और जो भी आंसर आएगा वो माइनस में आएगा। तो नौ से जब हम तीन सौ छः में भाग देते हैं तो देखिए कितना आंसर आएगा, नौ माइनस चौंतीस, तो ये हो जाएगा दूसरा हमारा, ठीक। नेक्स्ट है हमारे पास ऋण चार गुणा ऋण दो दशमलव पाँच, ठीक। तो आप जानते होंगे जब भी दो माइनस वाली संख्याओं का गुणा होता है तो आंसर धन में आता है, ठीक है। तो यहाँ दो दशमलव पाँच का गुणा जब हम चार से करते हैं तो हमारे पास में आंसर आता है दस, ठीक। तो तीसरे क्वेश्चन का आंसर आएगा दस, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है हमारे पास माइनस तीन दशमलव पाँच धन दो दशमलव पाँच, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा, देखिए जब भी बड़ी संख्या यानी कि यहाँ पे तीन दशमलव पाँच जो है ये बड़ी संख्या है, इसमें माइनस का चिन्ह है और छोटी संख्या दो दशमलव पाँच, तो यहाँ पे प्लस माइनस का माइनस होगा और हम इन दोनों संख्याओं को आपस में घटा देंगे, ठीक है। तो तीन दशमलव पाँच से हम दो दशमलव पाँच को घटाएंगे तो आंसर आएगा हमारे पास में एक, और बड़ी संख्या में माइनस का चिन्ह है इस वजह से हम यहाँ पे एक में माइनस का चिन्ह लगाएंगे। तो हमारे पास में चौथे प्रश्न माइनस तीन दशमलव पाँच धन दो दशमलव पाँच का आंसर छठवां ऑप्शन आएगा। इसमें यहाँ मिसप्रिंट है, ये माइनस का एक होना चाहिए था बट यहाँ सिर्फ एक दिया हुआ है, ठीक है। तो इसका आंसर आएगा माइनस का एक। नेक्स्ट है हमारे पास चार बटे पाँच, ठीक। तो चार बटे पाँच को हमको सॉल्व करना है, यानी कि हम चार में पाँच से भाग देंगे, ठीक। तो चार में पाँच से भाग नहीं जाता क्योंकि चार छोटी संख्या है, इस वजह से हम यहाँ दशमलव लगाएंगे, ठीक है। अब दशमलव के पहले कुछ नहीं, मतलब हम यहाँ शून्य लिख सकते हैं, और जैसे ही दशमलव लगाएंगे तो हम चार के बाजू में एक शून्य को लिख देंगे। अब यहाँ पे हो जाएगा ये चालीस, और जैसे ही हम पाँच से चालीस में भाग देंगे तो ये आठ बार में चला जाएगा, ठीक है, आठ पंचे चालीस, तो यहाँ पे शेषफल शून्य हो जाएगा और आंसर हमारे पास में आ जाएगा जीरो दशमलव आठ, ठीक। छठवा क्या है हमारे पास में, जीरो दशमलव पाँच, ठीक। इसमें हम दस से भाग देंगे तो आंसर हमारे पास में आता है जीरो दशमलव जीरो पाँच। तो ये कहाँ पर है, ऑप्शन नंबर तीन में, तो छठवें का आंसर आएगा ऑप्शन नंबर तीन, ठीक। तो इस तरह से सही जोड़ी का मिला, मिलान हमने कर लिए हैं। आगे के क्वेश्चंस को हम नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक करके शेयर ज़रूर करें और चैनल पर बने रहें।